वैशाख के महीने के दो यह विशेष उपाय है। अगर आपने प्रदोष पर नहीं किया तो आपको साल भर इंतजार करना पड़ेगा। यह आखिरी मौका है, आप ज़रूर उपाय करें। इस उपाय को करने से आपके जीवन की हर समस्या दूर हो जाएगी। चलिए हम वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है आपका Moditi official चैनल पर। तो दोस्तों, पहला यह उपाय है। यह उपाय विवाह के लिए, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, रोग के लिए, सभी के लिए आप कर सकते हो। क्या करेंगे, आपको लेना है मटकी का जल। यह जल आप लेंगे, तांबे के बर्तन में निकाल लेंगे। फिर इस जल में एक बेलपत्री डुबा लेंगे। एक, दो, तीन, जितनी बेलपत्री आपके पास हो आप डुबा ले। डुबा कर फिर इस जल को भोलेनाथ को समर्पित करें। जब आप भोलेनाथ को विवाह के लिए समर्पित करते हो तो इस जल का आचमन नहीं करेंगे, पर अगर रोग मुक्ति के लिए अगर आप इस जल का समर्पित करते हैं तो इस जल का हमें आचमन करना होगा। व्यापार वृद्धि, धन संपदा के लिए भी करेंगे तो इस जल का आचमन नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। ये हुआ पहला उपाय। दूसरा विशेष उपाय है, क्या करेंगे, जो बेलपत्री का फल आता है उसका पूरा खोल निकाल लेंगे। खोल निकालने के बाद इस खोल के अंदर डालेंगे हम जल। जल मटकी का ही होना चाहिए। फिर इस जल को, पात्र को पूरा हम तांबे के पात्र में निकाल लेंगे। फिर इस जल को हम समर्पित करेंगे। ये जल समर्पित करने से आपके जीवन में कितना भी बड़ी बीमारी क्यों ना हो, रोग कितना बड़ा भी क्यों ना हो, यह रोग आपका समाप्त तो हो ही जाएगा। और इस जल का आचमन हमें माँ अशोक सुंदरी का नाम लेकर स्मरण करते हुए वहीं पर करना है, मंदिर में ही करना है। यह रोग मुक्ति के लिए विशेष है, आप जरूर करिएगा इस उपाय को। तो दोस्तों, ये दो विशेष उपाय है, मौका मत जाने देना, जरूर कीजिएगा उपाय। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।